Namaskar friends, online tech सब कुछ हिंदी में एक बार फिर से आपका स्वागत है। लाल से लिखे सब्सक्राइब बटन को क्लिक कर लें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें।
चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इन दिनों S B I C S P में आईडी कार्ड जनरेट करने पे IFSC code not defined दे रहा है, यानी कि IFSC code ID card पे प्रिंट नहीं हो रहा है। तो हम आईडी कार्ड पे कैसे फास्ट तरीके से जो है ifsc code को एडिट करें, उसी तरीके के बारे में इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो के नीचे लाल से लिखे सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि इसी तरह के महत्वपूर्ण वीडियो आपको मिलती रहे। सबसे पहले यहाँ पे अपने पोर्टल को हम लॉगिन कर लेते हैं। लॉगिन करने के बाद कोई भी अगर आपको आईडी कार्ड सिंपली प्रिंट कर लेना है तो यहाँ पे आईडी कार्ड जनरेट पे जाके आपको आईडी कार्ड को प्रिंट कर लेना है। प्रिंट करने के बाद सपोज that मान लीजिए यहाँ पे कोई भी आप रेफरेंस नंबर डाल के आप आईडी कार्ड को प्रिंट करते हैं, तो आईडी कार्ड को प्रिंट करते हैं तो यहाँ पे ifsc code नहीं शो करता है। तो नीचे आपको यहाँ पे टूल में आपको सर्च कर लेना है। टूल सिंपली आपको यहाँ पे जैसे ही आप सर्च कीजिएगा टूल टी डबल ओ जैसे ही आप लिखिएगा तो यहाँ पे स्क्रीन टूल का यहाँ पे एक ऑप्शन आ जाएगा, यहाँ पे आपको इसको ले लेना है। तो यहाँ पे स्क्रीनिंग यहाँ पे जो है इस टूल को आपको सेलेक्ट कर लेना है, यहाँ पे न्यू पे क्लिक कर लेना है और जो आईडी कार्ड यहाँ पे आपको शो हो रहा है उसको यहाँ पे सर्च कर लेना है। तो यहाँ पे इस तरह से आईडी कार्ड को यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है, कुछ इस तरह से हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको सिंपल तरीके से आपको पेंट को ओपन कर लेना है। यहाँ पे हम पेंट को ओपन कर लेते हैं और, और यहाँ पे आपको जो है यहाँ पे पेस्ट कर लेना है। जैसे ही आप कंट्रोल भी कीजिएगा तो यहाँ पे कुछ इस तरह से आपको आईडी कार्ड पेस्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे एज ए डेमो के तौर पे आपको यहाँ पे पेस्ट कर लेना है। पेस्ट करने के बाद उसको आप एडिट कैसे करें उसके बारे में यहाँ पे हम थोड़ा सा बता दें। तो यहाँ पे हम यहाँ पे आपको एज ए डेमो के तौर पे मान लीजिए जैसे ही आप पेस्ट करेंगे तो कुछ इस तरह से आपका जो है आईडी कार्ड यहाँ पे पेस्ट हो जाएगा। पेस्ट होने के बाद यहाँ पे आईडी जो नॉट डिफाइंड दे रहा है सिंपली आपको इसको कट आउट कर लेना है। यहाँ पे नॉट डिफाइंड को आपको हटा करके ifsc code आपको यहाँ पे अपने ब्रांच का डालना है। तो यहाँ पे ifsc code को यहाँ पे सिंपली यहाँ सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद डिलीट कर देना है और उसको यहाँ पे टेक्स्ट में जा करके यहाँ पे टेक्स्ट में आ करके यहाँ पे आपको ifsc code type कर लेना है। यहाँ पे मैं टाइप कर देता हूँ जो भी एस बी आई एन करके जो भी आपका ब्रांच कोड वगैरह होगा, ifsc code होगा आपके csp का, तो यहाँ पे आपको टाइप कर लेना है। टाइप करने के बाद इसको आपको कहीं पे भी सेव कर लेना है, डेस्कटॉप वगैरह कहीं पे भी आपको इसको सेव कर सकते हैं। यहाँ पे आप साइज़ भी थोड़ा सा मेंटेन कर लें ताकि जिस साइज़ में आपका account number, IFSC code, sorry C I F number है, उस साइज़ में यहाँ पे आपको मेंटेन कर लेना है अपने ifsc code को। थोड़ा सा भी यहाँ पे आपको एडिट का जो है प्रॉब्लम नहीं होगा। यहाँ पे ifsc code हमने यहाँ पे डाल लेते हैं।
यहाँ पे ifsc code, यहाँ पे S B I N triple zero करके जो भी आपका ifsc code है यहाँ पे हम डाल लिए। डालने के बाद इसको आपको कहीं पे भी सेव कर लेना है। यहाँ पे हम सेव एज करके यहाँ पे इसको हम डेस्कटॉप पे सेव कर लेते हैं। डेस्कटॉप पे सेव करने के बाद यहाँ पे आपको सिंपली माइक्रोसॉफ्ट जो है वर्ड को ओपन करना है। यहाँ पे देखिए माइक्रोसॉफ्ट सॉफ्ट ऑफिस वर्ड को यहाँ पे ओपन कर लें। ओपन करने के बाद यहाँ पे इंसर्ट पे हम जाएंगे। ये बहुत ही फास्ट तरीके से हो जाता है। यहाँ पे देखिए हम उस फोटो के यहाँ पे ले लेंगे यहाँ पे हम, और इसको जो है आईडी साइज में यहाँ पे जो है रिडक्ट कर लेंगे, यानी जितना साइज इसका रखना चाहते हैं कर लेंगे और इसको प्रिंट कर देंगे। तो ये बहुत ही फास्ट तरीके से हो जाता है, क्योंकि अगर हम फ़ोटोशॉप वगैरह में अगर हम एडिट करें तो जो है फ़ोटोशॉप खुलने में ही एक मिनट का समय ले लेता है और उसमें बहुत ही लेंदी प्रोसेस हो जाता है। तो यहाँ पे ईजिली जो है आप पेंट में जो है आईडी कार्ड का जो है ifsc code edit कर सकते हैं और एडिट करके जो इसको प्रिंट करके आप जो है कस्टमर को प्रोवाइड कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। इस चैनल पर पहली बार आए तो वीडियो के नीचे लाल से लिखे सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, ताकि S B I C S P से रिलेटिव एंड सी एस सी से रिलेटिव कोई भी वीडियो आती है तो मैं समय समय पर इस चैनल पर अपलोड करता रहता हूँ। तब तक के लिए thank you, धन्यवाद। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह के महत्वपूर्ण अपडेट के साथ।